तो व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं एक सिंपल से कोड से आप अपने टेस्टिंग मोड में पहुंच जाइएगा और वहां पर आप अपनी इंफॉर्मेशन को फाइंड आउट कर पाइएगा और बैटरी को टेस्ट करने के लिए बैटरी सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम उस कोड को फाइंड आउट करते हैं जिससे हम टेस्टिंग मोड में जाते हैं। वो कोड है star hash star hash four six three six hash star hash star. जैसे ही आप इसको टाइप करिएगा आप टेस्टिंग मोड में पहुंच जाइएगा। यहाँ पे आपके जितने भी फ़ोन होंगे उनकी इंफॉर्मेशन को आप जाके देख सकते हैं, वाईफाई इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं और उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं अपने सेटिंग में, जहाँ से हम लोग सेटिंग में जा कर के Battery performance को देखेंगे। Battery performance के लिए हमको देखना पड़ेगा कि बैटरी में क्या क्या हम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए fix one battery usage issue आ रहा है, तो इसको हम लोग क्लिक करेंगे और ये जो भी ऐप्स चल रहे हैं उसमें से उसको ड्रेन कर रहे हैं बैटरी को, उनको हम लोग बंद कर देंगे। तो ऐड फाइव मिनट्स करेंगे तो जो बैटरी है वो रिजॉल्व हो जाएगी ये प्रॉब्लम आपकी, और आपके बैटरी जो है वो उसमें जो फालतू समय यूज़ हो रहा था वो हट जाएगा। अब schedule power on off, आप अपने बैटरी की पावर के शेड्यूल को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ये जो टाइम आप सेट कर दीजिएगा वो सेट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए सारे एवरीडे का यहाँ पे सेटिंग हो जाएगा, और आप नहीं चाहते सेटिंग करना तो भी आप हटा सकते हैं। अब Battery saver में जाएंगे, वहाँ पे Battery saver में जा कर के हम लोग देखेंगे हम बैटरी को कैसे सेव कर सकते हैं। तो इसमें Battery saver को जब हम ऑन कर देंगे तो हम सिस्टम ऐप को रिस्ट्रिक्ट कर देंगे कि आप बैटरी उसी समय यूज़ करिए जिस समय काम हो रहा हो। फ्रीज ऐप इन बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड के ऐप्स को फ्रीज कर देगा। Turn off service and features with high power consumption. अब ऐसे फीचर्स जो आपके फ़ोन में बहुत अधिक पावर लेते हैं, जैसे G G P S, synchronize, haptic feedback, raise to wake, show fingerprint icon, ये सब जो होता है वो बहुत अधिक बैटरी लेता है, तो इसको हाँ वो ऑफ कर देगा। Don't wake up screen for notification, और notification के समय स्क्रीन वेकअप ना हो। टर्न ऑफ when charge, जब charge कर रहे हो आप तो वो आपका टर्न ऑफ हो जाए बैटरी। शेड्यूल टाइम आप अभी हमने बताई दी आपको कि कैसे आप सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी बैटरी को सेव कर सकते हैं। अब किसी particular app के लिए आप अगर बैटरी को सेव करना चाहते हैं तो उस particular app पे आप जाइएगा और वहाँ पर बैटरी को सेव कर सकते हैं। तो जब ऐप खुलेगा तो उसमें आप उसमें रिस्ट्रिक्शन लगा दीजिएगा तो बैटरी आपकी सेव हो जाएगी। जैसे हमने फेसबुक में no restriction, battery saver, restrict background app हमने लगाया है। तो अगर रिस्ट्रिक्ट बैकग्राउंड लगा दिया है तो वो फिर कह रहा है some features example push notification may be affected but apps won't be close. तो रिस्ट्रिक्शन तो लग जाएगा लेकिन ऐप आपका बंद नहीं होगा। अब यहाँ पे जाकर अगर हम नो रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं तो फिर रिस्ट्रिक्शन हट जाएगा। रिस्ट्रिक्शन बैकग्राउंड है तो इस तरह से आप बैकग्राउंड रिस्ट्रिक्शन लगा भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं। Restrict background activity दिया, app will be close in a background, this might make them misbehave. तो आप चाहिए तो लगाइए, चाहिए तो ना लगाइए। यहाँ पे Battery saver लगा दिया तो यहाँ पर फेसबुक के लिए Battery saver लग गया। तो इस particular app के लिए भी आप Battery saver लगा सकते हैं जिससे कि आपका बैटरी सेव होता रहे। अब यहाँ पे मान लीजिए हम इंस्टा में भी लगाना चाहते तो इंस्टा में जाइए, Battery saver रिकमेंड किया है, Battery saver लगा दिया। तो इस तरह से अगर Battery saver आप लगा दीजिएगा तो आपके डिफरेंट ऐप में बैटरी सेव होती रहेगी। टेलीग्राम में लगाना है put apps to sleep, save power off, तो इसमें तो पहले से स्लीप कर रखा है इसको, तो ये वहाँ से लग गया। तो इस तरह से हम शेड्यूल कर सकते हैं, Battery saver लगा सकते हैं और app saver लगा सकते हैं। तो इस तरह से ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा आपका Battery saver लगाने पे। यहाँ पे सेटिंग में भी जाके turn off mobile data when device, अब यहाँ पे जाने पर आप अपना डेटा हर दस मिनट पे बंद कर सकते हैं और फिर अपनी इच्छा अनुसार उसको प्रो एक्टिवेट कर सकते हैं। क्लियर कैश कर सकते हैं आप हर थर्टी मिनट पे, टेन मिनट पे जो आप सेट कर दीजिएगा कैश क्लियर होती रहेगी, जिससे आपके डेटा refresh होता रहेगा। Battery saver बता दिया। बै, बैटरी ड्रेन हो रही है बहुत अधिक तो भी इसको उसका notification वो दे दे, इसके लिए आपने इसको ऑन कर दिया है। और ऐप Battery saver हमने बता ही दिया आपको। सेटिंग में और क्या कर सकते हैं आप, ये देखिए क्लियर कैश हो गया, Battery saver, ये सारा कुछ हो गया। Lock device after fifteen second of inactivity, अगर यहाँ पे आप कर देते हैं तो ये लॉक हो जाएगा, तो हमें लॉक तो करना नहीं है। Close app that drain battery, हमने इसको क्लिक कर दिया। Turn off always on display, हमेशा डिस्प्ले दिखता रहा उसको ऑफ कर दीजिए। Clear memory ten minutes after locking. Turn off portable hot spot, hot spot को ऑफ करिए जिससे कि हर समय जब आपकी ज़रूरत नहीं है तब वो ऑफ हो जाए। Turn off high accuracy location mode, अब लोकेशन मोड में जाने के लिए आपको बैटरी की ज़रूरत पड़ती है तो उसको हर समय तो आपको जाना नहीं है तो वहाँ ऑफ कर दीजिए। Adjust brightness automatically, turn off haptic feedback, feedback को टर्न ऑफ कर दीजिए। Don't wake screen from notification, don't allow app to auto start.
तो ऑप्टिमाइज़ मैनुअली कर दिया। अगर आप उसको मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली कर दिया। कुडंट फाइंड battery issue, अब एक इशू था वो सॉल्व हो गया, अब हमारे पास कोई इशू नहीं है। इस तरह से आपकी बैटरी ऑप्टिमाइज़ हो गई और आप अपनी बैटरी को सेव कर पाइएगा। So this is all today viewer. If you like this information please share and subscribe my channel Ratan Agarwal I T Informer. Follow my all social media link given in the description. Join my community and answer on poll and please subscribe करिए और मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, जिससे कि आप वहाँ पर भी कुछ हेल्प पा सकिए। और मेरे इस पे वीडियो पे कमेंट करिए कि आपको कैसा लगा है, और अगर कोई इशू है आपका और आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड कमेंट करिए, तो मैं उस पर वीडियो बना दूँगी। Thank you.